Hello friends, welcome to my channel baby mommy help. मैं मेघा आपका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? I think सभी स्वस्थ होंगे और बहुत ही खुश होंगे। दोस्तों, हर किसी के दिन की शुरुआत चाय से होती है। घर के बड़े बुजुर्गों को देखकर बच्चे भी चाय पीने की जिद करते हैं। बेशक कुछ मामलों में चाय पीना फ़ायदेमंद हो सकता है, लेकिन क्या बच्चों को चाय देनी चाहिए? क्या बच्चों को चाय पिलाना सही है? तो जो चाय बड़े बुजुर्ग पीते हैं वो बच्चों के लिए कई मायनों में स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं है। तो बच्चों को चाय देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, चलिए आज की वीडियो में इसी टॉपिक पर बात करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सबसे पहले बात करते हैं चाय पीने से बच्चे को नुकसान। देखिए, ब्लैक टी और ग्रीन टी में कैफीन होता है, इसलिए चाय पीने के बाद शरीर को एनर्जी मिलती है, लेकिन ये कैफीन बच्चों को अधिक नुकसान पहुंचाता है। 12 से 18 वर्ष की आयु के बच्चों को एक दिन में 100 मिलीग्राम से अधिक कैफीन नहीं लेना चाहिए। वहीं 12 वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए कैफीन को बिल्कुल सुरक्षित नहीं माना जाता है। चाय पीने से बच्चे को होने वाले नुकसान बहुत ज़्यादा हैं। सबसे पहले तो कैफीन। देखिए, चाय में कैफीन की अधिक मात्रा पाई जाती है। कैफीन बच्चों को नुकसान पहुंचा सकता है, इसलिए 12 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को कैफीन देने से बचना चाहिए। अधिक कैफीन लेने से बच्चों को नींद न आने की समस्या हो सकती है, घबराहट और बार-बार पेशाब आने का कारण बन सकता है। कैफीन शरीर में सोडियम और पोटेशियम के स्तर में कमी ला सकता है। दूसरा है दोस्तों एलर्जी। कुछ बच्चों को चाय से एलर्जी भी हो सकती है। इस दौरान बच्चों को सांस लेने में दिक्कत, गले, होंठ, जीभ और चेहरे पर सूजन जैसी समस्याओं का सामना करना भी पड़ सकता है। अगर चाय पीने के बाद बच्चों में एलर्जी के लक्षण नजर आते हैं तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। तीसरा है टाइप वन डायबिटीज़। देखिए, कई रिसर्च में ये साबित हो चुका है कि चाय और कॉफ़ी बच्चों के लिए टाइप वन डायबिटीज़ के जोखिम को बढ़ाता है। जो बच्चे नियमित रूप से चाय और कॉफ़ी का सेवन करते हैं उन्हें टाइप वन डायबिटीज़ का जोखिम होने का खतरा अधिक रहता है, इसलिए बच्चे को कैफीन से दूर ही रखना चाहिए। मोटापा। जी हाँ दोस्तों, नियमित रूप से चाय पीना बच्चों में मोटापा बढ़ा सकता है। चाय में मौजूद कैफीन और शुगर बच्चों का वजन बढ़ाने का कारण बन सकते हैं। कुछ रिसर्च में ये भी साबित हो चुका है कि चाय पीने से बच्चों का वजन बढ़ सकता है। घबराहट बच्चों को चाय पीने के कारण हो सकती है। कुछ शोध में जब चाय या कॉफ़ी पीने के बाद बच्चों की शारीरिक प्रतिक्रिया की जांच की गई तो बच्चों का ब्लड प्रेशर काफ़ी बढ़ा हुआ मिला। इस दौरान बच्चों को घबराहट हो सकती है, साथ ही वे थकान भी महसूस कर सकते हैं। चाय बच्चे की हार्ट बीट को बढ़ा सकती है।
देखिए कभी कभी एक क्वेश्चन पूछा जाता है, फिर बच्चों को कौन सी चाय पिला सकते हैं? देखिए, ब्लैक और ग्रीन टी के बजाय बच्चों को हर्बल टी पीने देनी चाहिए। हर्बल टी जड़ी बूटियों से बनती है और इसमें आमतौर पर कैफीन नहीं होता है। दो साल से अधिक उम्र के बच्चों को हर्बल टी पीने को दे दी जा सकती है। इससे बच्चों को कई फ़ायदे हैं, लेकिन छः महीने से कम उम्र के बच्चों को हर्बल टी या कोई भी टी नहीं देनी चाहिए, क्योंकि इसमें हानिकारक बैक्टीरिया हो सकते हैं जिससे बच्चे को एलर्जी हो सकती है। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा कि बड़े बच्चों को कौन कौन सी चाय दे सकते हैं। देखिए, कैमोमाइल टी आप बच्चे को दे सकते हैं, क्योंकि ये कैमोमाइल पीले और सफ़ेद रंग के फूल होते हैं। इन्हीं फूलों की मदद से कैमोमाइल चाय बनाई जाती है। चाय बच्चों और छोटे बच्चों के लिए सुरक्षित मानी गई है। इस चाय में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। इसके अलावा कैमोमाइल पोषक तत्वों से भरपूर होती है, इसलिए इसे बच्चों की हेल्थ के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है। आप बच्चे को रात में सोने से पहले कैमोमाइल चाय पिला सकते हैं, इससे बच्चे को नींद अच्छी आती है। नेक्स्ट है अदरक की चाय। सर्दी, जुकाम या सिर दर्द होने पर अक्सर अदरक की चाय पीने की सलाह दी जाती है। वयस्कों के साथ अदरक की चाय बच्चों के लिए भी फ़ायदेमंद होती है। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होते हैं। सौंफ की चाय भी बच्चों को फ़ायदा दे सकती है। सौंफ पाचन को बेहतर बनाती है, इसलिए खाने के बाद सौंफ और मिश्री खाने की सलाह दी जाती है। कई लोग सौंफ की चाय पीना भी पसंद करते हैं। बच्चों और शिशुओं को भी सौंफ की चाय पिलाई जा सकती है। यह बच्चों की सेहत के लिए फ़ायदेमंद हो सकती है। सौंफ की चाय पीने से पेट दर्द, सर्दी, खांसी जैसी समस्याओं में आराम मिलता है। सौंफ की चाय पीने से बच्चों का पाचन बेहतर रहता है। उन्हें जल्दी गैस और कब्ज जैसी समस्याएँ परेशान नहीं करती हैं। नेक्स्ट है आपका पुदीने की चाय। पुदीने की चाय एक बेस्ट हर्बल टी मानी जाती है। पुदीने में मेंथोल होता है। इसकी चाय पीने से पेट और शरीर को ठंडक मिलती है। बच्चों के लिए पुदीने की चाय काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकती है। इस चाय को पीने से बच्चे पेट दर्द, मतली, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम जैसी समस्या से बचे रहेंगे। बच्चों के लिए हर्बल टी कैसे बनाएँ? देखिए, बच्चों के लिए चाय बनाने के लिए आपको सबसे पहले एक कप पानी को गर्म करना है, फिर हर्बल टी बैग इसमें डाल दे, दो चार मिनट पानी में डाले रखें, फिर इसे गुनगुना पानी को रूम टेम्परेचर तक ठंडा होने दें। इसके बाद इसमें थोड़ा सा शहद मिलाएँ। इससे चाय का स्वाद और बढ़ जाएगा और बच्चे आसानी से हर्बल टी पी लेंगे। एक साल से कम उम्र के बच्चों को शहद ना दें, इससे उनमें थोड़ी सी परेशानी हो सकती है। बच्चे को एक दिन में केवल एक या दो कप हर्बल टी ही पीने को दें। अदरक, सौंफ या फिर पुदीने की चाय बनाने के लिए पानी को गर्म करते समय ही इसमें सामग्री डाल दें। जब पानी अच्छी तरह से उबल जाए तो गुनगुना रह जाए, तब बच्चे को छान कर पिला दें। तो इस तरीके से आप बच्चे को हर्बल टी दे सकते हैं। बच्चे को आपको कैफीन वाली ब्लैक टी नहीं देनी है। तो बच्चों को रिस्क से बचाएं और अपने बच्चे की हेल्थ को सुधारें। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you for watching Baby Mommy Help. Thank you. नमस्कार।